Hi guys, I am Kaynat makeover side. तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ side buffing hair style look, जो कि आप देख सकते हो पीछे से कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है और आगे से भी आप देख सकते हो कि ये हेयर स्टाइल कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही है। आप ये हेयर स्टाइल किसी पर भी कर सकते हो, said makeup में भी कर सकते हो, ब्राइडल में भी कर सकते हो, एंगेजमेंट में, हल्दी में, कोई भी makeup हो आप किसी पर भी ये हेयर स्टाइल कर सकते हो। तो आपको इस हेयर स्टाइल करने के लिए आपको मेरा पूरा वीडियो देखना पड़ेगा और इस वीडियो में आप सीख पाओगे कि हेयर स्टाइल किस तरीके से करें। और आप देख रहे हो कि हेयर स्टाइल कितना ज़्यादा अच्छा बना है और कितना ज़्यादा मैं इनके ऊपर हाथ ऐसे ऐसे कर रही हूँ, बट कोई भी हिल विल नहीं रहा है हेयर स्टाइल। मतलब जी कितने भी टाइम तक हेयर स्टाइल करे रहेंगे तो ये हेयर स्टाइल मतलब जब तक वो चाहती हैं जब तक वो हेयर स्टाइल चलेगा। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको अच्छी तरीके से इनके बालों में कर crimp करना है। crimp करने से हमारे जो बाल होंगे तो वो उससे बहुत ज़्यादा अच्छा बफिंग बनेगा, इसलिए आपको crimp ज़रूर करना है। तो मैंने सबसे पहले सेक्शन निकाला, उसके बाद मैंने crimp किए हैं। आप देख सकते हो किस तरीके से मैं crimp कर रही हूँ। अब उसी तरीके से मैं सेकंड साइड crimp कर रही हूँ। आप भी इस तरीके से crimp कर लें और फिर आपको बस साइड में बफिंग करना है, Back coming करनी है एंड रोल करना है। बहुत ही ज़्यादा इजी तरीके से मैंने आपको हेयर स्टाइल दिखाया है और आज मैं आपके लिए रियल बफिंग हेयर स्टाइल लेके आई हूँ और भी मैं ऐसी हेयर स्टाइल लेके आती रहूँगी एंड makeup लेके आती रहूँगी। अगर आप भी इस तरीके का makeup एंड हेयर स्टाइल सीखना चाहते हो तो आप मेरे ऑनलाइन क्लास पर सीख सकते हो। ऑनलाइन क्लास मेरा यही है कि आप मुझे यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें एंड बेल बेल आइकन को प्रेस करें। अगर आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँगी तो सबसे पहले आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा, तो आप मेरी आसानी से वीडियो देख सकते हो। तो आप देख सकते हो मैंने किस तरीके से इनकी साइड में हेयर स्टाइल कर रही हूँ। इनको बस Back coming करती जा रही हूँ और साइड में इनके बाल करती जा रही हूँ, क्योंकि हमें Back coming इसलिए करना है कि हमारी जो said hairstyle हम नॉर्मली में करेंगे तो वो जल्दी दब जाएगी, बट Back coming करने से हमारी हेयर स्टाइल नहीं दबेगी, इसलिए Back coming करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बस मैं इनका पफ बना रही थी, बट मुझे ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा था, इसलिए मैंने सोचा कि नहीं भाई कुछ अलग करते हैं, तो मैंने सोचा कि इनकी कर्लिंग करते हैं। और कर्लिंग भी मैंने इनकी किस तरीके से की है आप देख सकते हो। इसी तरीके से आप करोगे तो आपकी भी हेयर स्टाइल बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल होने वाली है और आप हर किसी के ऊपर ऐसी हेयर स्टाइल बना सकते हो।
और हाँ, अगर आप मेरी ऑफलाइन क्लास में makeup एंड हेयर स्टाइल या फिर पार्लर से रिलेटेड कुछ भी सीखना चाहते हो तो आप मुझे कांटेक्ट करें। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है 7610287003, इस नंबर पर कॉल करें और संपर्क करें। और हाँ, अगर आप कोई भी makeup makeup करवाना चाहते हैं तो आप मुझे ऑल इंडिया में बुला सकते हो। और मेरा आप पार्लर पर देख सकते हो, मेरा पार्लर का चैनल है ब्यूटी मार्ट पार्लर। इस पर इस पर यूट्यूब पर मेरा चैनल जो है वो है ब्यूटी मार्ट पार्लर के नाम से, और इंस्टा पर जो है वो A K makeup studio and beauty mart parlour के नाम से है। तो आप मेरे इंस्टा पर ए के मेकअप स्टूडियो पर फॉलो कर सकते हो और, और आप ऑल इंडिया में आप मुझे बुला सकते हो। और जो आप जो भी हेयर स्टाइल या makeup करवाना चाहते हो तो आपका वो हेयर स्टाइल और makeup भी हो जाएगा। और हाँ, हमारी जो भी सर्विसेज होती है पार्लर की वो सब मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, इसलिए प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो गाइस, आप लोगों को वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। आप देख सकते हो मैंने इनका किस तरीके से रोल किया है, मतलब रोल भी नहीं दिख रहा है और एक तरीके से बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है, क्योंकि हमारी जो भी कस्टमर थी ना उसके बाल बहुत ज़्यादा छोटे थे, मतलब बहुत ज़्यादा छोटे भी नहीं थे, बहुत ज़्यादा बड़े भी नहीं थे, इसलिए हमें उसके बालों की लेंथ के हिसाब से उसके रोल करने थे। इसलिए मैंने आपने देखा मैंने रोल किया एंड उंगलियों की मदद से बस उसको खोल लिया। मैंने रोल किया और उंगलियों की मदद से उसको खोल लिया। आप भी इस तरीके से रोल करें, बहुत ही ज़्यादा बेस्ट हेयर स्टाइल होगी। तो आपको वीडियो कैसा लग रहा है भाई कमेंट्स ज़रूर कर देना। और अगर आप इस तरीके की और भी वीडियो देखना चाहते हो तो मेरे चैनल पे मैं अपडेट करती रहूँगी, तो आप देख सकते हो। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो, क्योंकि मैं वहाँ पर भी कुछ ना कुछ डालती रहती हूँ, तो आपको भी वहाँ से भी बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा अगर आप सीखना चाहते हो तो। और अगर आप मेरे ऑफलाइन क्लास में सीखना चाहते हो तो आप मुझे उस नंबर पर call kijiye और कांटेक्ट कीजिए। ओके गाइस, तो वो makeup makeup एंड makeup तो पहले ही डन हो चुका था, अब हेयर स्टाइल भी डन हो चुकी है। तो कैसी लगी आपको हेयर स्टाइल? मुझे तो भाई बहुत बढ़िया लगी और जो मेरी कस्टमर थी उसको भी बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। Bye bye guys.